श्री शिवाय नमस्तुभ्यम दर्शकों, शनिवार का दिन नौ ग्रह के परिवार में न्याय के देवता माने जाने वाले शनिदेव को समर्पित होता है। पीपल के पेड़ में शनिदेव का वास माना जाता है। इस संबंध में ब्रह्म पुराण में एक प्रसंग के बारे में भी बताया गया है। इसके 118वें अध्याय के अनुसार शनिदेव कहते हैं कि मेरे दिन अर्थात शनिवार को जो मनुष्य नियमित रूप से पीपल के वृक्ष को स्पर्श करेंगे, उनके सब कार्य सिद्ध होंगे तथा मुझसे उनको कोई पीड़ा नहीं होगी। जो शनिवार को प्रातःकाल उठकर पीपल के वृक्ष को स्पर्श करेगा, उन्हें ग्रहों की वजह से कोई भी उत्पन्न पीड़ा नहीं हो सकती। शनिदेव को शनिवार का दिन अत्यंत प्रिय होता है। शनिवार के दिन पीपल के पेड़ से जुड़े बहुत से ऐसे उपाय होते हैं जो आप अगर कर लें तो शनिवार के दिन आप इन उपाय को करने से आपके दुख तकलीफ से निजात मिलती है। साथ ही शनिदेव की कृपा और माता लक्ष्मी की कृपा आप पर बनी रहती है, क्योंकि पीपल के पेड़ में सदैव माता लक्ष्मी का वास होता है और शनिवार के दिन माता लक्ष्मी साक्षात पीपल के वृक्ष में शाम के समय निवास करती हैं। प्रातःकाल उठकर शनिवार के दिन आप स्नान आदि निवृत्त होकर के आप पीपल के वृक्ष को स्पर्श जरूर करें। एक लोटा जल, जल में थोड़ी सी शक्कर या फिर चीनी या शहद मिला करके उसकी जड़ में समर्पित करें। साथ ही शनिवार के दिन आपको अगर कोई भी तकलीफ़ है, अगर आपको शनि दोष है या फिर शनि से कोई पीड़ा हो रही है, तो आप उस दिन शाम के वक्त एक छोटा सा उपाय अवश्य करें। शनिवार के दिन शाम को सूर्यास्त के बाद किसी भी पुराने पीपल के पेड़ के पास जाएं। गाय के घी से बना आटे का दीपक जरूर लेकर के जाएं। इससे पहले पीपल के वृक्ष पर आटे का दीपक जरूर जला दें। इससे आपके समस्त पाप दूर होते हैं, आपके दुख भी कट जाते हैं। जो आपके जीवन में शनि दोष से लगे हुए दोष होते हैं, आपके जीवन में अगर कोई भी प्रॉब्लम चल रही है, बाधा आ रही है, तो आप यह उपाय अवश्य कीजिएगा। आटे का दीपक, चौमुखी दीपक भी जला सकते हैं या एकमुखी दीपक भी जला सकते हैं, पर सरसों का तेल ही इस्तेमाल करना है। और एक दीपक और ले जाएं जो कि आपकी धन संबंधी समस्याओं को दूर करेगा, वो है आटे का दीपक बना लें, उसमें आप घी की बाती रखें, घी भी डाल दें। वो दीपक आपको लक्ष्मी माता के नाम का जलाना है। और आपको पीपल के वृक्ष के नीचे चौमुखी दीपक ले जाएं या फिर आप सरसों के तेल वाला एक मुखी ही दीपक आप प्रज्वलित जरूर करें। और दोनों दीपक को अपने अपने इष्ट देवों का नाम लेकर के और एक शनिदेव का नाम लेकर के और एक माता लक्ष्मी का नाम लेकर के वहाँ पर आपको प्रज्वलित करना है और अपनी जो भी परेशानी है वह बोलनी है, अपना मनवांछित इच्छा बोलनी है। साथ ही कुछ देर वहाँ पर आप बैठ करके ओम नमः शिवाय का जाप कर सकते हैं या माता लक्ष्मी का स्तोत्र पढ़ सकते हैं या फिर हनुमान चालीसा पढ़ सकते हैं। और सात बार आपको उस वृक्ष की परिक्रमा करनी है। याद रहे यह सूर्यास्त के बाद होना है। आप इस वीडियो को ज़रूर अधिक से अधिक लोगों तक शेयर कीजिए ताकि उन लोगों के जीवन में परेशानी चल रही होगी तो उन्हें भी इससे निजात मिलेगी। आप हमारे चैनल पर सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही में बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि हम जब भी कोई वीडियो डालेंगे आप तक सबसे पहले पहुंचेगा। तो दर्शकों, मिलते हैं अगले वीडियो में। श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। जय माता दी।